एनसीईआरटी में से। आपको बताती हूँ क्या हमें प्रूफ करना है। तो हमें ये प्रूफ करना है जहाँ पे ये दो टेंजेंट सबटेंड कर रहे हैं, angle between the two tangents, तो वो तो यहाँ होगा। पहली चीज ये एंगल, इस एंगल की बात की जा रही है, और angle subtended by the line segment joining the points, यानी यहाँ पे ये ज्वाइन हो रहा है इस पॉइंट पे, इससे जो लाइन एंगल सबटेंड कर रही है सेंटर पे, उनका रेडियस, सॉरी उनका वो एंगल, ये एंगल। तो इसको प्रूव करना है इन दोनों का सम 180 डिग्री होगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा सिंपल। नाम दे देते हैं इसे, लेट्स से ये पॉइंट P है, ये पॉइंट Q है और ये पॉइंट R है। तो यहाँ से ये OQ और OR हमारे रेडियस है। Now angle OQP is equals to angle ORP is equals to 90 degree. But why? Angle between tangent and radius. Now ये 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री। हमें क्या प्रूव करना है? Angle QPR plus angle QOR equals to 180 degree. बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, कुछ भी नहीं करना। हमें क्या करना है, हमें क्वाड्रिलेटरल का हमारा जो sum of angles of all the quadrilaterals 360 degree होता है, बस वो निकालना। तो हमारे सारे angles, this, this one, this center one and this one would be equals to 360 degrees. Best. So we can write it here that in quadrilateral sum of all the angles equals to, quadrilateral का नाम हमारे पास था PQOR। So सारे एंगल्स का सम जो होगा वो 180 डिग्री के इक्वल होगा। तो हम ऐसे लिख सकते हैं angle P plus angle Q plus angle O plus angle R equals to 360 degrees. Angle sum property. So यहाँ से हमें हमारा मिल जाएगा, हमारे पास जो एंगल P और एंगल O है इन्हें हमें प्रूव करना है, और बाकी दो एंगल ऑलरेडी 90 90 डिग्री के हैं।
So we will get angle P plus angle O as 180 degree. That's what we need to prove. Hence proved. नहीं, आपको पूरा पूरा एंगल्स लिखना है, मैंने यहाँ पे शो नहीं किया। So this, this was the question, question number 12th. Let's move ahead to the next question. Two tangents TP and TQ drawn from a center. Okay, see this question. Figure is given to you. So आपको क्या करना है, आपको।